इस बार का जो हमारा विशय है वर्ल्ड किड्नी डे तो जैसा कि आप सभी जानते हैं किड्नी की समस्या किड्नी की परिशानिया एक बहुत उभरता हुआ बिमारी बढ़ती चारी है और जैसा कि अभी स्टेडी में भी देखा गया है कि सौ में से लगबक 10-15 लोगों को किड् किड्नी की बीमारी कोई बी परिशानिया अगर लंबे समय तक बनी रहे हैं उसका एक duration defined किया गया है कि अगर ये तीन मेने से ज्यादा पनी हुई है तो उसे आप पह सकते हैं क्रोनिक किड्नी डीजीज इसे जरूरी नहीं है कि उसमें क्रेटिन ही जो लोगा आम तोर पर समझते हैं कि क्रेटिन बढ़ा हुआ है ये जरूरी नहीं है अगर किसी को विश जानना हमारे लिए क्योंकि वर्ड वाइड ना हमारे देश में नहीं बलकि पूरे विश्व में सबसे जो प्रमुकार्ण है किड्नी खराब होने का वह है डायविटीज और हम सभी जानते हैं कि डायविटीज बहुत तेजी से बढ़ रही है खालतोर से हमारे कंट्रीज मे हैं उसके अलामा डायविटीज के अलामा दूसरा प्रमुकार्ण है हाइपर टेंशन है और इस कंडिशन में किड्नी की खराब होने के चांसे बहुत ज्यादा पढ़ जाते हैं और यही दो विमारिया है जिसके कान से किड्नी की परिशानिया दिन प्रती दिन बहुत तेज होती है कुछ जैनरी भी पहुति हो सकती है इसमें भी क्राब हो सकते हैं जो कि हमारे देश के लिए महत्पूर्ण है वो है रिइनल हिस्टों डी शी कर रहे हैं तो मैं सर आपको हंद करना चाहूंगा कुछ प्रकार हैं कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जिनमें ये पत्री होने की संभावना बहुत अधिक रहती है यह डिपेंड करता है जैसे भोगोलीक स्थिती हम स्टोन बेल्टेरिया में रहते हैं यहां पर स्टोन की परसेंटेज और जगे के मुकाबले जादा है दूसरा कारण है हमारे खान पान पे, अगर हमारे खाने पीने में नमक ज़्यादा है, हम कम पानी पीते हैं, या मास इत्यादी का प्रयोग ज़्यादा है, तो पेशाब में पत्री बनने का चांस ज़्यादा रहता है, कुछ अलग कारण जैसा हमने डिसकस किया था, मोटापा पत्री बनने कारण करीब करीब दुगना बढ़ाता है ऐसे ही diabetes तेजावी acidic urine बनाती है तो पत्री प्रिस्पिटेट होने का रिस्क जादा बढ़ जाता है कुछ कम common कारण है जैसे अनुवानशिक कारण है कुछ रोग है जैसे घटिया रोग है इनके अंदर पत्री बनने का र काम करने की संबावना दब होते हैं इस से जोड़ी भी बहुत सारी भ्रांतियां है पत्री अगर गूर्दे में तो कोई दबाई ऐसी नहीं है जो पत्री को वहां से निकाल करके रास्ते में ले आये जी कुछ खास तरे की पत्रियां ही है जो दबाई से गुलती है जैसे pure uric acid stones, कुछ दवाई की वज़े से बनीवी पत्रियां जो पिशाब में घुल सकती हैं, इसके इलावा जो दूसरी पत्रियां है, उनका पिशाब में घुल जाने का चांस बहुत कम रहता है, जो पत्रियां नली में आ गई हैं, उनका पत्री का स्थान और उसके साइज पे निकलन है कि वह दवाई से निकल जाएगा, नौ मिलिमीटर या इसे बड़ी पत्रियां हैं या उपर ही हैं गुर्दे के पास में तो उनका गरीब 25 प्रतिशत, जैसे जैसे साइज बढ़ता है वैसे पत्री अपने आप निकलने का या दवाई से निकलने का चांस कम होता जाएगा अगर जैसे कई लोग होते हैं जिनको पत्री के बारे में जारा जानकारी नहीं है या वो सई समय पर इलाज नहीं करा पाते हैं इसका क्या नुकसान होता है कुछ सितियां हैं जिनमें पत्री के साथ में अगर ऐसी सिति हो तो हमें इलाज डालना नहीं चाहिए कभी भी अगर पत्री के साथ संक्रुमन है गुर्दे में रुकावट है या सूजन है पत्री एक ही जगे के ओपर एक महीने से जादा है और गुर्दे पे दवाव डाल रही है एक ही गुर्दा है और उसमें पत्री पंसी भी है या पत्री का बल्क स्टोन का जो बल्क है मात्रा है वो बहुत जादा है ऐसी स्थिति में इंजार करना हमारे लिए गुर्दे के लिए नुक्सान का हो सकता है। पत्री हम बाद में भी निकाल पाएंगे लेकिन गुर्दे का नुक्सान हम वापिस ठीक नहीं कर पाएंगे। जी तो सर अब जब इतनी समस्या हैं चीजें बढ़ती जा रही हैं तो सर आके क्रोणी किट्नी डिनिस को रोका कैसे जा सकता है। इसके उप्चार क्या है। देखे मैं तो यह कहूंगा कि सबसे पहले हमारी कोसिस यह होनी चाहिए कि इसको होने से रोका जाए। उसका कान जैसा कि सर ने अभी बताया कि किट्नी की बीमारियां एक बार किट्नी खराब हो जाने के बाद उसके ठीक होने की संभावन अलगब नौके पराबर होती है। और इसलिए जरूरी हो जाता है कि हम इन बीमारियों को समय रगते ही होने से रोके। जैसा मैंने बताया कि क्रोणी केड्नी डीजीज या केड्नी खराब होने का प्रमु कारणों में डाइबिटीज और हाइपटेंस्टन है। और यह हम सभी जानते हैं आज के समय में कि यह दोनों बीमारियां हमारे धैनिक नीचरिया से जोड़ी भी हैं। लाइबिस्टाइल रिलेटेड विमारियां हैं तो हम इन विमारियों को होने से रोक सकते हैं। एक हमारे में लोगों में भ्रांत यह रहती है कि यह बिमारिया ओल डेज की डीजीज हैं। पर अब ऐसा नहीं हैं। कि समय के साथ-साथ यह बिमारिया एज में सिफ्ट होती जा रही है। और अब यह देखा जा रहा है कि इवें थर्टीज में जो लोग थर्टीज में हैं उनमें भी डाइबिटीज और हाईपटेंसिन डवलप बजाता है। तो हम लोग अब इडवाईज यही करते हैं कि जो लोग तीज सालिया उसके उपर हैं वो खास दोर से अपनी लाइफ स्टाइल का ध्यान रखें, खान पान में का ध्यान रखें, मोटापे से बचें, एक्सरसाइज अपने दिंचरिया में सामिल करें, आदे एक गंटे के ए चाहिए, और साथ में समय समय पर अपने ब्लड पेशर और शुगर की भी जांच कराते रहें, यह ऐसा नो सुचे कि नहीं हमें तो नहीं होगा, अभी मय अंग एज में हूँआ, इसा डिलकुल नहीं है, और ताकि समय रहते ही हम इन बिमारियों को का पता कर सकें, क्यूंकि यह बिमारियां silent killer कही जाती है, जिस तरह से diabetes आ, hypertension उसी तरह से kidney disease की है, यह बहुत ही unfortunate है कि kidney disease जब अपने five stages होते है, kidney disease के, जब यह अपने fourth और fifth stage में पहुंच जाती है, तब जाकर के patient को कोई भी दिक्कत पता चलती है, जैसे कि दिक्कत हो सकती है कि सरी में सुजान आना, भूख न लगना, कमजोरी महसोस होना, मिचली आना, उल्टी होना, बट यही सबसे बड़ी problem है कि यह जो दिक्कते हैं बहुत late stage में पता चलती है, तब तक हम 70-80% kidneys already damage हो चुकी है, तो इसलिए समय रते इसका पता करना था कि हम at least हम उसको revert नहीं कर सकते, हम ठीक नहीं कर स प्राइशन हैं, वो ध्यान रखें, अपने sugar का और blood pressure का proper control लखें, अपने physician से लगातार मिलते रहें, दिखाते रहें, अपनी दवा regular लेते रहें, और साथ में, बीच बीच में, जैसा कि अगर आपने डॉक्टर कपा जाएंगे, तो routine में डॉक्टर कराते ही हैं, कि एक बह दिखा गया कि बहुत early stages में इन बीमारियों को reward भी किया जा सकता है, या निकि पूरी तरह से ठीक भी किया जा सकता है, तो वह ही है, मतलब अगर पहले से जानकारी हो तो उस बीमारी से होने से पता दा सकते हैं, सर जब हम kidney की बीमारियों की बात सुनते हैं, तो सबसे पहले दिमात में आता है dialysis, dialysis क्या होता है? यह simply काम करती है, जैसे body के अंदर kidneys काम करती है, kidneys जैसे blood को filter करके, और जो भी obsessed पदार्थ होते हैं, जो भी extra मात्रा में होते हैं, जो भी चीज चाहे हो पानी हो, चाहे salt हो क्योंकि कोई भी चीज हम ऐसा नहीं देते कि हम इतना ही limited लेंगे, अगर मानलीजिए कि हम दिन बार करती है, और dialysis machine वही काम करती है, जो kidneys करती है, हम blood को flow कराते हैं उस machine के तुरू, और उस machine में filters लगे रहते हैं, वो जरूवत के अनुसार जो भी blood में extra मात्रा है, और साल साल से वो abscess पदार्थ, जो उनकी body में जरूवत नहीं है, जो नुक्सान दायक है body के लिए, जैसे urea सब्सक्राइब करते हैं, जिरको हमें सरी से निकालने की जरूरत होती है, वो machine निकाल देता है, तो इस process को dialysis करते हैं, यह dialysis जनरली जो मैं बता रहा हूं, machine वाली dialysis करते हैं, क्योंकि यह blood की थ्रू होती है, एक और dialysis की modality होती है, विदा होती है, जिसको peritonial dialysis करते है, नाम भादसा में पानी की dialysis करते हैं, उसमें क्या होता है, कि हम जो अपनी abdominal cavity होती है, उसमें यह देखा गए कि तोड़ा सा space होता है, हम उस space को utilize करते हैं, और कुछ पहले से ही pre-packed fluid आते हैं, जिसमें सभी चीजों की जो बाड़ी में जरूरत हो उसकी एक fix मात्रा डाल दे हैं, और उस पानी को हम उस abdominal cavity में भर देते हैं, उसमें एक tube लगा करके fix कर देते हैं, और पानी डाल देते हैं, उसमें यह पानी 4-6 गंटे तक उसमें रहता है, तो उसमें क्या होता है कि जो blood की abscess पदार्त हैं, जो कि blood में ज्यादा मात्रा में हैं, वो filter हो करके उस पानी म करना परता है, जैसा कि kidney किश्केज करती है, तो यह दो तरह के प्रमुख dialysis हैं, जो हम लोग करते हैं, तो मतलब dialysis का मतलब अगर हम आम वासा में समझें, तो एक artificial kidney रखती जाती है, जो आपके kidney आताम करती है, तो dialysis तो एक तरह का उपचार हो गया, इसके अलावा kidney के ला करके और आपके सरीर में लगा दी जाए, अच्छी चीज नेचर ने हमें यही दिया है, जिसे हम अच्छा ही कहेंगे, क्योंकि हमारे सरीर में दो kidneys होती हैं, समके सरीर में, जादातार लोगों में दो kidneys होती हैं, बट यह देखा गया कि अगर हमारी एक kidneys में normal हो, बुरी तो हमें life में कोई दिक्कत नहीं होगी, हम पुरा life आराम से निकाल सकते हैं, बनी कि एक additional kidneys हमारे पास होती हैं, और उसका हम लोग benefit उठाते हैं, life donation में, kidney लेने बाद देने वाले दो तरह क्या हो सकती है, एक होता life donor की जो मरीज है, उसके कोई relative, जो close relative है, उनका किसी की, जो जाते हैं, और ये kidney से दोनों, देने वाला भी एक kidney से और जिसको हम लगाते हैं, वो भी एक kidney से आराम से उनका जीवन चल जाता है, जुसरा एक विये होता है कि कैड़वरिक donor, कैड़वरिक donor में क्या होता है, कि इसके लिए थोड़ा सा arrangement और जादा चाहिए होता है, facilities, बड पर छाएं, थे हो गया है, बाकी organs ठीक है, उस case में उन organs में को retrieve कर लेते हैं और उस organs को भी फिर हम को पिसेंट में जो भी line में patient होते हैं जया भी बेटी में पिसेंट होता हैं उन में लगा दिते हैं, तो इसको VIDम करनल विए धारान्स पिर पुर्छतर चाहूँगा, प्रें त्रांस्प्लांट ओपरेशन जो है उसका मेजर फाइदा यह है कि हमको मरीच को डायलेसिस से निजात मिल जाती है अगर किटनी ठीक से शरी रेसेट कर ले और वो काम करना शुरू कर दे तो एक डायलेसिस से जो बंदे रहने की समस्या थी वो चीज ठीक हो जाती है खान पान पे जो इतना प्रतिबंद रहते हैं वो कम हो जाते हैं नॉर्मल खाना खा सकते हैं अपना ध्यान रख सकते हैं फिर ऐसा देखा गया है कि ट्रांस्प्लांट ki wajahe se मरीज k Our.I.U. डाईलेसिस के k सुमपारिजन में या बिन गिना किसी राज क सुमपारिजन में काफी बढ़ जाती है ट्रांस्प्लांट हमारे पास एक पिछे सत्र सालों से है और इस ताइम में जो हमने स्टडीज देखी हैं, उसके इसाब से एक फाइनिशल फाइदा और है, अगर सेम टाइम एक मरीज डायलिसिस पर रहे, मालीजे दस साल रहे, और दस साल ट्रांस्प्लांट के बाद में रहे, तो ट्रांस्प्लांट में उसको अपना ध्यान रखने के लिए कम पैसे की जरग पड़ेगी as compared to dialysis, इसी वज़े से ट्रांस्प्लांट को हम डायलिसिस से बेटर ट्रीक्मेंट सजिस्ट करते हैं, एक और इंपॉर्टन चीज है, quality of life, ये ट्रांस्प्लांट पेशेंट के quality of life as compared to dialysis काफी इंप्रूव हो जाती है, करीब करीब न इसलिए मैं तो कहूंगा कि ट्रांस्प्लांट कितना सक्सेस्टूल है? समाज में बहुत सी भांतिया होती है, वो समय के पहले से चली आ रही है, आज भी 50 सल पहले था, वो situation अब नहीं है, अब चीजे काफी change हो गया है, साइस काफी change हो गया है, और success rate काफी बढ़ गया है, और इसलिए dialysis से कई गुना जैसा कि सन ने बताया बहुत अच्छे से कि क्या क्या differences हो सकते हैं, एक लाइन में कहूं कि dialysis के कई गुना अच्छा life होता है, जिन पेशेंट में ट्रांस्प्रांट हो जाता है, दूसरा एक पेशेंट अक्सरा आते हैं से कर सकते हैं या यह नहीं कर सकते हैं, तो मैं आपको एजांपल बताऊं कि हम लोग ने सेंटर तो मैं आपकी अपने ही पाइलेट का भी ट्रांस्प्रांट कीया है, और वो पाइलेट अज प्लेन उडा रहा है तो आप एक झांपर से समझ सकते हैं कि आप ट्रांस्प्लांट के बाद बिल्कुल नार्मल जीवन प्रतित कर सकते हैं, जिसे और कोई भी भी ब्रतित जी सक तरह बहुत जरूरी सवाल है जी ट्रांस्प्लांट के अंदर मेजर असुविधा यह रहती है क्योंकि एक मेजर सरजरी है मेजर सरजरी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स रह सकती है जैसे ऑपरेशन के दौरान या ऑपरेशन के बाद में ब्लीडिंग होना इन्फेक्शन ह यह संभावना किसी भी बड़े ऑपरेशन की तरह इससे भी जोड़ी है जो मरीज के तरफ से जो इंपॉर्टेंट चीज है वो यह कि यह बड़ा ऑपरेशन है तो एक मुष्ट हमारे को जरवक पड़ती है पैसे की सब के पास उतना व्यवस्ता उस वक्त वैसा नहीं हो पा है यह संभावना जीवन पर रहती है तो हमें लगातार दवाई लेना और डॉक्टर से लगातार टच में रहना यह जरूरी है यह थोड़ा साही का असो विदा का कारण है पर यह उसके कंपारिजन में जिसमें बार बार बिमार पढ़ना है और हमें मशीन पर डिपेंड़न मैं तो यह कहूंगा कि किड्नी एक बहुत ही इंपोर्टेंट ऑर्गन है मारे लाइफ के लिए और जिन पिशिंस की किड्नी खराब जाती है उनकी लाइफ बहुत ही दैनी हो जाती है इसलिए हम सब को अपने किड्नी का ध्यान रखना चाहिए और इसके लिए कोई बहुत थोड़ा बहुत ध्यान अपने थोड़े बहुत अपने धैनिक जीवन चरया में परिवर्तन ला करके जैसे कि मैंने बताया कि आगर हम डायविटीज और हैपटेंशन से अपने आपको बचा सके और साथ में कुछ ऐसी चीजे होती हैं जो किड्नी को हाम कर सकती है उनका ध् अपने किड्नी को पुरी तरह से स्वास्त रख सकते हैं इलाज के प्रकार से बड़ा इलाज होने से या बिमारी बड़ी होने से घबराएं महीं हिम्मत करके बरदाश्त ना करते रहें ऐसा नहीं हो कि बिमारी बड़ी होकर के हमारे सामने आए और हमें उसी इलाज के लिए आज के मुकाबले थोड़ा सा मुश्किल जागा हो यह सबसे जरूरी है जैसा हमने कुछ अविस्टो विदाय भी डिसकस करी थी यह इलाज जरूर बड़ा है उपरेशन जरूर बड़ा है लेकिन इसके लिए जो हम क्यारी करते हैं वो इतनी सफिशेंट है कि हम उसको सेफली क करी आउट कर सकते हैं तो पूरी जानकारी कठी करें और फिर उसके बाद में आगे बढ़ें लेकिन डर करके अपने इलाज को टाले नहीं यह सबसे तो मतलब अगर किसी भी प्रिकार का संदे होता है तो अपने डॉक्टर से मेले और उसका इलाज चलूर रहे है सर एक मेरा कि परसनल सवाल था, जैसे कई बार क्या होता है हमने अभी तक चर्चा की है जिन लोगों किद्नी परिशानी होई है जिनका ट्रांसप्रांट नहीं हुआ है नगर जो लोग किड्निệt करा का चुकी हैं और हमारे देश में बहुत जादा होते हैं तो मैंने किसी सो सुना था वो बता रह急 किकीड्निे टर्टरंपरांड और हम lecture है ने और सबस mirs कि 6 जीवन प्राइर करते हैं वैसे ही जीवन बतीत करते हैं बस कुछ साउधानियां बता ही जाती है जो कि ऐसा नहीं रहता है उसको बढ़ा चला करें बता है कि साउधानियां रखें ताकि आप इंफेक्शन से बज सकें और वो नार्मल आदमी के लिए है आपोपें साइट के फूट्स हैं फूट्स बिना थुले हुए खाते हैं आप रोड्साइट खाना खाते हैं पानी की क्वालिटी अगर खंदी है तो पिद्धी ने हो जाता है टू इंफचंस पे इन चुकि इंप् बाराम से कहीं काम पे जा सकते हैं, काम पे काम करते हैं, हमारे पेशेंट रैसेंग जो खेतों में काम करते हैं ट्रांस्प्लांट के बार, ऐसा कुछ नहीं है कि उनको इस तरह की कोई प्राब्लम होती है। तो मतलब वह यह मित बहुत जादा हैं, लोग अभी तक इतना भरोसा नहीं कर बारे हैं। तो अपने डॉक्टर के पास जाएं, उसका निदान कराएं, घबराएं नहीं, घर से बाहर निकलें, चर्चा करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।